दोस्तों, अगर आप ceiling fan में capacitor का कनेक्शन करना नहीं जानते हैं तो आज मैं आपको बहुत ही आसान तरीका से बताऊंगा कि ceiling fan में capacitor connection कैसे किया जाता है। यहाँ पर आप देखिए, ये जो capacitor है इसमें दो वायर है। आपको क्या करना है कि इसमें जो ये दोनों वायर है, इन दोनों वायर में से कोई भी आप एक वायर लेकर के यहाँ पर जो ये चार वायर है इनमें से किसी एक वायर में पहले जोड़ दीजिए। जैसे मैं यहाँ पर जोड़ता हूँ, ये जो रेड वाला वायर है इसमें जोड़ता हूँ। इसमें जो रेड वाला वायर है ये रनिंग कॉइल का वायर है और ब्लैक वाला वायर जो है वो स्टार्टिंग कॉइल का वायर है, ठीक है। अब capacitor का जो दूसरा वायर है उसे आप जो दोनों ब्लैक वाला वायर है उसमें से किसी एक वायर में जोड़ना है। तो देखिए मैं यहाँ पर इस वायर को जोड़ दिया, ये स्टार्टिंग कॉइल का वायर है ब्लैक वाला, ठीक है। capacitor का एक वायर स्टार्टिंग कॉइल में और एक वायर रनिंग कॉइल में जोड़ा जाता है। देखिए ये 2.5 एमएमडी का ये capacitor है, ये ढोलकर कंपनी का capacitor है। अब मैं क्या करता हूँ, इस capacitor को यहाँ पर इस तरीके से लगा देता हूँ, यहीं पर capacitor को लगाया जाता है। अब यहाँ पर जो ये दो वायर है, एक रेड वाला और एक ब्लैक वाला, इन दोनों को इस तरह से आपस में मिला करके इसे अच्छी तरह से जोड़ लेना है। इसमें एक रनिंग कॉइल का वायर है, एक स्टार्टिंग कॉइल का वायर है। जब ये दोनों वायर आपस में जुड़ जाता है तो इस वायर को कॉमन वायर कहा जाता है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर जो ये कॉमन वाला वायर है इस वायर को कहाँ पर जोड़ना है वो मैं आपको बताता हूँ। देखिए इस वायर को आप यहाँ पर जोड़ सकते हैं या फिर यहाँ पर जोड़ सकते हैं, दोनों जगह में आप किसी एक जगह पर इस वायर को जोड़ दीजिए। तो मैं इसे ऊपर वाले में ही जोड़ देता हूँ। दोस्तों अगर आपके मन में ceiling fan से रिलेटेड कोई सवाल है तो आप मुझे कमेंट कीजिएगा, मैं आपका जवाब जरूर दूंगा। अब इस वायर को यहाँ पर जोड़ना है तो मैं यहाँ पर इस वायर को जोड़ लेता हूँ। दोस्तों अगर आपके मन में कोई भी ऐसा सवाल हो जो आप मुझसे पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। अब आप यहाँ पर जो ये दोनों वायर देख रहे हैं, ये जो दोनों वायर है, इन दोनों वायर को आपको यहाँ और यहाँ पर जोड़ना है। तो मैं क्या करता हूँ, इन दोनों वायर को यहाँ पर जोड़ लेता हूँ। जोड़ने के बाद आपको बताता हूँ। देखिए मैंने यहाँ पर वायर को जोड़ दिए हैं। अब यहाँ पर ये वाला वायर जो है इसे यहाँ बीच में जोड़ा जाता है, यहाँ पर जोड़ा जाता है, लेकिन इसमें स्क्रू नहीं है, स्क्रू गिर गया है, इसलिए अब ये वायर यहाँ पर नहीं लग सकता है। तो मैं क्या करता हूँ, इस पंखे को पहले सीधा कर लेता हूँ, उसके बाद आपको बताता हूँ यहाँ क्या करना है। या तो यहाँ पर टेप लगा देना है अच्छी तरह से, या फिर इसमें क्या करना है, कोई स्लिप पाइप लगा देना है। तो मैं यहाँ पर स्लिप पाइप ही डाल देता हूँ, वैसे आप यहाँ पर टेप भी लगा सकते हैं। तो मैं स्लिप पाइप डाल दिया और इसे इस तरीके से जोड़ करके स्लिप पाइप को थोड़ा सा इसके ऊपर सरका करके ये जॉइंट को बंद कर दिया। अब इस वायर को यहाँ पर दबा देना है। ये जो क्लिप है ना, इसमें इसे इस वायर को दबा देना है। देखिए इस तरीके से बस ये हो गया। ये पूरी तरह से कनेक्शन हो चुका है। अब इसमें लाइन देकर देखना पड़ेगा कि ये पंखा उल्टा घूमता है या सीधा। अगर उल्टा घूमेगा तो उल्टा कनेक्शन को सीधा कैसे करेंगे ये भी मैं आपको बताऊंगा। तो मैं क्या करता हूँ, इसमें सीरीज लाइन का वायर पहले जोड़ लेता हूँ, ठीक है, यहाँ पर, और लाइन देकर देखूंगा कि ये पंखा उल्टा घूम रहा है या सीधा। तो मैं क्या करता हूँ, इस पंखे को थोड़ा सा ऊपर उठा लेता हूँ और मैं इसमें लाइन देता हूँ। तो देखिए क्या होता है। देखिए ये तो सब कुछ गड़बड़ हो गया, पंखा तो उल्टा घूमने लगा है। अब क्या होगा? तो चलिए मैं सीरीज लाइन का वायर पहले लाइन से बाहर निकाल दिया। अब मैं इस पंखे को हाथ से रोककर धीरे कर देता हूं तो आपको समझ में आएगा कि ये पंखा उल्टा घूम रहा है। तो देखिए मैं इसे हाथ से रोककर धीरे किया तो देखिए आपको दिख रहा है कि ये पंखा उल्टा घूम रहा है। तो ये पंखा उल्टा घूमने लगा है। तो इस कनेक्शन को सीधा कैसे करेंगे वो मैं आपको बताता हूँ। आपके साथ भी ऐसा हो जाएगा तो आपको इसका कनेक्शन सीधा करना पड़ेगा। तो मैं आपको बताता हूँ आपको करना क्या है। बहुत ही आसान तरीका है, ज़्यादा दिमाग लगाने का ज़रूरत नहीं है। सिर्फ आपको यहाँ पर जो है कि ये वाला वायर आपको खोल लेना है यहाँ से। जब ये वाला वायर आप खोल लेंगे, इसके बाद आपको क्या करना है, ये वाला भी वायर आपको खोल लेना है यहाँ से। दोनों वायर को खोलने के बाद आपको क्या करना है, ये जो रेड वाला वायर है इस रेड वाले वायर को यहाँ पर जोड़ना है और यहाँ पर जो रेड वाला वायर जुड़ा हुआ है इसे खोल करके आपको इधर वाले में जोड़ देना है। यानी कि इधर जो रेड वाला वायर है इसे इधर लगा देना है और इधर वाले रेड वायर को इधर लगाना है, यानी कि इसे अदला बदली कर देना है और कुछ नहीं करना है। तो मैं इसे देखिए यहाँ से इस रेड वाले वायर को खोल लेता हूँ। खोलने के बाद देखिए अब इस वाले रेड वायर को खोल लेता हूँ और देखिए मैं क्या करता हूँ, ये जो रेड वाला वायर है इससे के साथ ये ब्लैक वाले वायर को जोड़ देता हूँ इस तरीके से, ठीक है। और इस वाले रेड वायर को इस capacitor वाले वायर से जोड़ देता हूँ। तो इस तरीके से ये रेड वाला वायर अदला बदली हो चुका है। देख लीजिए, दोनों वायर को मैंने पलट दिया, इधर वाले को उधर, उधर वाले को इधर कर दिया रेड वायर को। तो आप यहाँ पर देखिए, ये दोनों वायर अदला बदली हो चुका है, इधर वाला इधर, इधर वाला इधर हो चुका है। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर इस वायर को जोड़ देता हूँ। तो यहाँ पर इस वायर को जोड़ने के बाद आपको दिखाता हूँ। देखिए, मैंने इस वायर को यहाँ पर जोड़ दिया। अब इस वायर को यहाँ पर जोड़ना है, तो यहाँ पर भी मैं इस वायर को जोड़ लेता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ। तो देखिए, मैंने यहाँ पर भी वायर को अच्छी तरह से जोड़ दिए हैं। अब मैं क्या करता हूँ, इसमें श्री लाइन देता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि ये सीधा घूमता है या नहीं। तो चलिए मैं इसमें लाइन दे रहा हूँ। तो देखिए, अब ये सीधा घूमने लगा है। तो दोस्तों, आपके साथ भी कभी ऐसा हो जाए कि capacitor का कनेक्शन करते वक्त पंखा उल्टा घूमने लगे, तो उसे किस तरह से आपको सीधा घुमाना है, यानी कि कनेक्शन को किस तरह से सीधा करना है, वो मैंने आपको इस वीडियो में बता दिया। और capacitor का कनेक्शन कैसे किया जाता है आसान तरीका से, वो भी मैंने आपको इस वीडियो में बता दिया। अगर अब भी आपके मन में कोई सवाल है ceiling fan से रिलेटेड, कोई भी मन में सवाल हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके सवाल पूछ सकते हैं। मैं आपके सवालों का जवाब जरूर देने का कोशिश करूंगा।